हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का। आज है महाशिवरात्रि, तो दोस्तों आप लोगों को हैप्पी महाशिवरात्रि। ये पूजा का सामान मैंने इकट्ठा कर लिया है, तो हम लोग घर पे ही पूजा करने वाले हैं। अपने घर पे शिव जी का परिवार रखा हुआ है, तो आपको दिखाती हूँ क्या-क्या दूध है, दही है और शहद है। और यहाँ पे पांच प्रकार के फल हैं, पांच प्रकार की पंच, जिनको पंचामृत कहते हैं, जिनसे स्नान कराना है, उनसे पहले स्नान करवा के फिर उसके बाद फल और ये फूल चढ़ाया जाएगा। और साथ में दोस्तों ये जौ की बालियां हैं। और आजकल तो सब कुछ मिल जाता है शहर में भी। ये बेलपत्र है और ये है सॉरी धतूरा या मदार क्या कहते हैं, मुझे थोड़ा आइडिया कम है। और यहाँ पे भांग की पत्तियाँ भी हैं जो कि शिव जी को बहुत ही प्रिय हैं। तो ये सभी पूजा का सामान मैंने यहाँ पे ले रखा है, इनसे भी पूजा की जाएगी। यहाँ पे बैर भी है और घी का दीपक है, तैयार कर लिया है। साथ में यहाँ थोड़ा सा घी रखा है स्नान कराने के लिए। तो ये सभी चीज़ें हमने इकट्ठा कर ली हैं। उम्मीद है आप लोग भी अपनी पूजा अच्छे से किए होंगे। तो ये वीडियो एक दो दिन लेट पहुंचेगा, तो आप लोग देखिएगा ज़रूर और बताइएगा कोई कमी तो नहीं रह गई। जो भी कमी हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। उसके बाद दोस्तों हम लोग पूजा कर लेते हैं। पूजा करके मिलते हैं। अपने शिव परिवार को भी दिखाती हूँ। यहाँ पे हमने रखा है, इनको पहले स्नान करवाया है, फिर उसके बाद सारी चीज़ें इनको अर्पित कर दी हैं और अच्छे से पूजा हो गई है। और यहाँ पे देखिए नाश्ता तैयार है, क्योंकि आज व्रत है। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ साबूदाने की खिचड़ी है, जिसमें आलू, टमाटर, हरा धनिया ये सब चीज़ें हैं। तो इसके साथ साथ कचौड़ियाँ भी बनानी थी, जो कि सिंघाड़े के आटे से बनानी है। तो वो आपको दिखाती हूँ कि मैं कैसे बनाई हूँ कचौड़ियाँ। और यहाँ पे ये सिंघाड़े का आटा ले लिया है थोड़ा सा, क्योंकि दो ही लोगों का बनाना था तो ज़्यादा नहीं है। यहाँ पे हरी मिर्ची है, कट करके डाल दिया है। मिर्ची आप नहीं खाते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। फिर ये धनिया पत्ती है, इसे भी हम डाल देंगे अच्छे से। और आलू को बॉयल करके उसको भी हम इसमें मैश कर लेंगे।
और उसी से आटा तैयार करेंगे। आटा का मतलब सिंघाड़े का आटा। तो हमारे यहाँ व्रत में ये खा सकते हैं हम लोग और सेंधा नमक भी खाते हैं। तो इसमें सब कुछ डाल के आलू को मैश करके अच्छे से आटा बना लेंगे और उसके बाद इसमें सेंधा नमक भी डाल देंगे, क्योंकि ये मैं हाथ से ही डाल रही हूँ और अच्छे से इसको मिक्स करना ही है। तो इसको बना लेंगे, आटा गूँथ लेंगे। पानी दोस्तों इसमें नहीं डाला जाता है, क्योंकि पानी डालने पे फिर बहुत ही गीला हो जाएगा, तो इसलिए पानी नहीं डालेंगे। तो ये मैंने आटा तैयार कर लिया है, इसका डो बना लिया है और यहाँ पे कढ़ाई में घी गरम कर रहे हैं और बहुत थोड़ा सा ही बनाना है तो घी में ही बना रहे हैं। आप चाहें तो मूंगफली का तेल भी ले सकते हैं, उसमें भी बना सकते हैं, व्रत में वो भी खाया जाता है। तो यहाँ पे शुद्ध देसी घी था जो कि मैं घर पे ही बनाती हूँ, तो उसी में मैंने ये बनाया है। ये देखिए अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए, उसके बाद आप निकाल लेंगे इसे। इसी तरह से और भी सारी बना के तैयार कर लेंगे और फिर व्रत का नाश्ता रेडी है। इसके साथ साथ ये देखिए सिंघाड़े की कचौड़ियाँ हैं, साथ में साबूदाने की खिचड़ी और इसके साथ चाय भी है। तो ये हमारा नाश्ता है। ये छोटा सा Blog पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।